सत्य ये है कि आज भी बिजली, पानी, सड़क पुष्पराजगढ़ में नहीं है। माननीय राहुल गांधी जी का कहना है कांग्रेस के कि जैसे हमारी सरकार 2023 में बनेगा, हम ऋण माफ़ी करेंगे किसानों का। और 70 परसेंट नौकरियाँ देने का जो हम लोगों ने वचन दिए थे, वो भी हम 2023 में लागू करेंगे। नारी सम्मान योजना के अंतर्गत हम पंद्रह सौ रुपये मुख्यमंत्री कमलनाथ जी बनेंगे तो पंद्रह सौ रुपये हम अपने बहनों को देंगे। दूसरा, हमारे पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर, हमारी सौ यूनिट बिजली फ्री, कोई पैसा नहीं लगेगा, जो पहले भी हम देते थे। यदि उससे 200 आप जो है तक खर्च करेंगे तो उसका आधा पैसा लगेगा। एक कर्मचारी 32 साल 35 साल नौकरी करेगा और नौकरी करने के बाद जब सेवा का वो रिटायर होता है, उस समय उसको पेंशन कितना बना? सात सौ रुपये, पेंशन बिना ग्यारह सौ रुपये। और जो पूरे जीवन लगा दिया और जब वो अंतिम जब बुढ़ापा भी आ गया, साठ वर्ष में आप जो है उसको सेवानिवृत्त कर रहे हैं, जब साठ वर्ष आ गए में उम्र हुआ, जब पैसे की ज़रूरत है, उस समय आप सरकार कितना देगा शिवराज जी का? सात सौ रुपये देगा, ग्यारह सौ रुपये देगा। ये पूरे कर्मचारियों में बहुत ज़्यादा असंतुष्ट हैं, नाराज़ हैं लोग। तो इसके लिए हम लोगों ने माननीय कमलनाथ जी जब मुख्यमंत्री बनेंगे मध्य प्रदेश में, हमारी सरकार तेईस, तेरह में, तेरह, तेईस में बन रहा है, उस समय हम लोग उनको जो पुराना पेंशन लागू कर देंगे।
तेईस विधायक जी न्यूज़ नेट चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि इस बार भी कांग्रेस पार्टी पुष्पराजगढ़ विधानसभा से आपको टिकट देगी, ऐसी जनचर्चा है और आपको भी विश्वास है। आप पुष्पराजगढ़ विधानसभा क्षेत्र से पिछले दो बार से विधायक चुने जाते रहे हैं। आपको कितना भरोसा है कि आप एक बार फिर पुष्पराजगढ़ के विधायक चुने जाएँगे और क्यों?
देखिए, मैं श्रवण मास की मैं आपके चैनल के माध्यम से प्रदेश और देशवासियों को ढेर सारी शुभकामना और बधाई देता हूँ। बाबा बर्फानी सबके कल्याण करें। और जैसा कि आपने कहा कि विधायक दूसरे बार हम बने हैं, आने वाले समय जो है, मैं अपने कर्मों पर मैं विश्वास करता हूँ कि जिस तरीके से 10 साल में विपक्ष की सरकार रही, इसके बाद भी हमने पुष्पराजगढ़ के विकास के लिए कभी कोताही नहीं बरता। और अनवरत, चाहे वो विधानसभा में चाहे प्रश्न लगाने का बात हो, तारांकित हो, प्रश्नकाल हो, अपना ध्यान आकर्षण हो, शून्यकाल हो, याचिकाएं हो, जहाँ भी जैसा भी मौका लगा, हमने पुष्पराजगढ़ के सर्वांगीण विकास की दिशा में हमने काम किया। और ये भी परहेज हमने नहीं किया कि यदि कोई मंत्री, चूँकि सरकार है, मंत्री भाजपा की ही थे, लेकिन हमने सतत उनसे संपर्क भी बनाए, उनसे अनुरोध भी करते रहे, पत्र व्यवहार करते रहे।
बिल्कुल।
और लिहाजा जो कल का जो पुष्पराजगढ़ था, हम बेहतर स्थिति पर आज हम पहुँचे हैं। चूँकि ये पुष्पराजगढ़ जंगल पहाड़ों में बसा हुआ पूरा जो है जनजाति समुदाय यहाँ निवास करते हैं और विरले आबादी होने के कारण पुष्पराजगढ़ की भौगोलिक स्थिति अन्य विधानसभाओं से अलग है। यहाँ छोटे छोटे कबीलों में, गाँव में, टोला में, मजरा में लोग निवास कर रहे हैं और सबकी अपेक्षाएँ भी हैं कि मेरे यहाँ बिजली पहुँचे, पानी पहुँचे, रोड पहुँचे, कनेक्टिविटी सभी लोग मांग करते हैं। तो बहुतायत तो जगह में तो हमने करने का में हम सफल रहे हैं, चाहे वो नोनघाटी दमेहड़ी लीला टोला का मार्ग आप लें, चाहे राजेंद्र बेनीवारी का मार्ग लें, चाहे अपना करौंदी और आपका पमरा मार्ग का हो, जो प्रमुख मार्ग जो हैं उनको जो है संघर्ष करके और हम लोगों वहाँ बनाने में सफल हुए। और गांव से गांव जोड़ने का जो काम रहा है, वो ये बात मैं कहने में मुझे तनिक भी संकोच नहीं है कि जहाँ बहुत सारे हमारे ऐसे गांव हैं जहाँ वन क्षेत्र होने के कारण हमें आ, उनकी अनुमति भी नहीं मिल पा रही है। अनुमति न मिलने के कारण उन गाँवों में हम रोड नहीं पहुँचा पाए हैं। मैं आपका सरफा का बा, बात करूँ, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में वो हमारा जुड़ा था, त्यूनी को हमको जोड़ना था, लेकिन पाँच सात किलोमीटर जो है वो ऐसा जब वन भूमि है, वन क्षेत्र है, जो आज तक हमें जो है उसकी अनुमति नहीं मिल पाई, जिसके कारण वो वो जो चाहे बघाड़ का हो, चाहे वह अपना जो है कोड़ार कुमनी वो पूरा क्षेत्र है, सरफा है, तो उसको हम नहीं बना पाए। इसी तरीके से बहुत सारे हमारे पुष्पराजगढ़ के वन क्षेत्र हैं जहां अनुमति न मिलने के कारण जो है हम काम नहीं कर पाए हैं। और मुझे पूरा विश्वास है कि चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में हो, चाहे वो हम आपका कृषि के क्षेत्र में हो, या हमारे अन्य जो छोटे-छोटे मुद्दे हैं जो मेरे लायक था, चूँकि वो स्वास्थ्य शिक्षा पर जो कोरोना काल में तो हमने जो है अपने निधि से करोड़ों रुपए दिए, पानी का वो है हमारा करोड़ों रुपए हमने दिया कोरोना काल में, और दो दो एम्बुलेंस हमने दिया, रेमडेसिविर इंजेक्शन के लिए पैसा हमने दिया, किट्स दिए, तो जितना मेरे से हो सका उस समय सेवा करने का प्रयास किए।
स्वास्थ्य हो गया, पानी का हो गया,
हमारे जल जो पेयजल है, पुष्पराजगढ़ के सतही जल जो है बहुत ज़्यादा जो है नीचे गिरते जा रहा है और यहाँ हैंड पंप खनन का आज 400 फीट से ऊपर पहुँच गया। और वो भी जैसे जैसे वन क्षेत्र खुल रहे हैं, कट कटाई पेड़ पौधों के हो रहे हैं, वो हमारे छोटे छोटे जो जल स्रोत थे, चाहे वो झिरिया हो, नदी हो, नाले हों, इस टाइप के जो है वो समाप्त होते जा रहे हैं, जिसके कारण पेयजल भी हमारे यहाँ बहुत बड़े संकट है।
हम्म, हम्म। हम्म।
आज भी ऐसे गांव हैं जहां बरसात के दिनों में भी हमको शुद्ध पेयजल दे हम जो है नहीं दे पा रहे हैं, लोगों का डिमांड भी है।
नहीं दे।
इसके लिए हमने समूह जल प्रदाय योजना को यहाँ पुष्पराजगढ़ में ज़्यादा प्राथमिकता दी है कि चाहे वो किरगी जल प्रदाय योजना हो, हम इक्यावन गांव का हमारा हो, और चाहे वो आपका दमेहड़ी समूह जल प्रदाय योजना नर्मदा नदी पर आधारित है, जो इकहत्तर गांव को हम नल से जल देने का पानी पहुंचाने का हमने प्रयास किया।
घर घर पानी पहुंचाने का।
इस तरीके से लगभग सत्तर और एक सौ बीस गांव मजरा टोला हम जो है नल जल योजना से जोड़ने में सफल हुए। आज वो उस समय हमारा तत्कालीन जो पीएचई मंत्री रही हैं कुसुम महदेले जी, उन्हों उनसे हमने अनुरोध किया, सदन में किया, उन्होंने स्वीकृति प्रदान किया, उनको मैं धन्यवाद भी देता हूँ। और जिसके कारण ये दो समूह जल प्रदाय योजना हम क्षेत्र में लागू कर पाए। दूसरा, जो चार मेरे रह गए, जिसके लिए मैं का जो है सतत प्रयास हम करते रहे हैं। पश्चिम क्षेत्र में मेरे कुमनी जल प्रदाय योजना जो जोहिली नदी पर आधारित था, जहां वो 40 करीब ग्राम पंचायतें और मजरा टोला उसमें जो है जोड़ के बनाया गया था।
आधार हाँ हाँ। गांव जुड़ती हैं।
दूसरा हमारा करौंदा टोला माँ नर्मदा पर आधारित जल प्रदाय योजना था, ये दक्षिण दिशा में जो वहाँ से छूट गए हैं दमेहड़ी से, उसको हम इधर जोड़ने का प्रयास किए। पूर्वी क्षेत्र में जो आपके दोनिया से लेकर के पटना तक के जो क्षेत्र पूर्वी क्षेत्र में है, वो हमारा जो है नल जल योजना से किरगी जल प्रदाय योजना में नहीं जुड़ पाया था, तो बस ही समूह जल प्रदाय योजना के अंतर्गत उसको हमने जोड़ने का प्रयास किए। और 24 ग्राम पंचायतें हमारे पुष्पराजगढ़ के नीचे जो जतहरी ब्लॉक में जो आते हैं, वहाँ भी तिपान नदी पर आधारित गोधन जल प्रदाय योजना के तहत उसका हम डीपीआर भी बना, जल विकास निगम में पहुंचा दिए, लेकिन राशि न मिलने के कारण आज भी वो स्वीकृति के अभाव में कार्यालय में पड़ा हुआ है। ये हमारे पेयजल पर था। स्वास्थ्य शिक्षा पर, स्वास्थ्य पर जो है हम अनवरत काम कर रहे हैं, क्योंकि सतत प्रक्रिया है इसका। और हमारे जो पुष्पराजगढ़ है, जो कृषि के क्षेत्र में जो काम होना चाहिए, हम बड़े बड़े डैम बना करके पुष्पराजगढ़ के में जो हमारा आज जो लोग जागरूक हुए हैं, बच्चे जो पढ़े लिखे, जो नौकरी के तलाश में, रोजगार के तलाश में जो बाहर भाग रहे थे, उनको जो है वो कृषि की ओर आकर्षित हुए।
और हमने जो पुष्पराजगढ़ के जो कोदो है कोदो है, कुटकी है, ज्वार है, बाजरा है, मोटे अनाज हैं, उनका जो है पुनः खेती करने का हम लोगों ने बहुत अच्छा प्रचार प्रसार किए और जिसके तहत हमारा कोदो राइस जो है उसका ब्रांड नेम भी ज़िले का रखा गया कि अमरकंटक कोदो राइस के नाम से 2020 में माननीय कमलनाथ जी मुख्यमंत्री थे। हमने जो है नर्मदा महोत्सव के समय में उसका जो है शुभारंभ कराए थे। आज वो पूरे देश में उसका डिमांड बढ़ी है और अच्छा पैसा किसानों को इससे कोदो राइस से हमारा मिल रहा है।
विधायक जी, हम ये मान के चलें कि आपने मतलब बीजेपी की सरकार होते हुए भी अपने विधायक काल में अब कोई क्षेत्र के विकास के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ी, मतलब सतत प्रयास रहे, भले हमें सरकार के मंत्रियों से, मुख्यमंत्री से बात करनी पड़े, जाना पड़े, तो आपने जाकर मतलब अपने क्षेत्र के विकास के लिए अथक प्रयास किए हैं।
नहीं, हम आप तो जानते हैं तिवारी जी कि कई बार माननीय मुख्यमंत्री जी अमरकंटक आए, नर्मदा, चाहे वो नर्मदा यात्रा में आए हों, चाहे वैसे भी हमेशा उनका टूर बंद लगा रहा। और जब भी पुष्पराजगढ़ आए हैं अपने भ्रमण काल में, हमने पुष्पराजगढ़ की अपने एक विकास की फ़ाइल उनको मैं ज़रूर दिया हूँ और उनमें कार्रवाई भी हुई, ऐसा नहीं कि नहीं हुआ है, कार्रवाई भी हुई।
हम्म, हम्म, हम्म।
और हमने
हाँ, चूँकि आप विधायक थे, आप उसको प्राथमिकता से ले रहे थे, तो मैं
मैं कभी कभी तो वहाँ भाजपा के लोग भी वो हो जाते थे, अचंभो मानते थे कि यार कांग्रेस का विधायक कैसे हमारे इसमें आ गया।
हाँ कि हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
एक आध बार तो लालपुर हेलीपैड में हमने पहुँच गए। हम कहे भाई मेरा मुख्यमंत्री है, यदि मेरे क्षेत्र में आया है तो मुझे विकास की बातें करनी है, मुझे मांग करना है, उनके वेलकम भी करना है, कोई ऐसा वो नहीं था।
बिल्कुल
और हमने विकास फाइलों को दिए, उस पर काम भी हुए।
जी, आपकी बहुत पॉजिटिव सोच थी विधायक जी, इसीलिए मतलब आप इतना सक्सेसफुल भी रहे।
हाँ, और और उससे ये आज ये, ये रहा कि शिक्षा के क्षेत्र में बहुत सारे निर्माण कार्य हमने जो है माननीय मुख्यमंत्री से भी लिए। और चूँकि ये पुष्पराजगढ़ जो है बहुत 200 किलोमीटर का विधानसभा मेरा, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से, तो हमने सतत लगा लगे रहे और विकास में कोई किसी प्रकार की कोताही नहीं किए।
क्षेत्रफल की दृष्टि।
चूँकि ये क्षेत्र सांसद जी भी यही हैं, वो उनका भी गृह निवास भी यही है, तो हम चाहते हैं कि यदि वो भी थोड़े से की होती, जैसे हम तो लगे ही थे, उनका डबल इंजन का जैसे सरकार वो कहते हैं कि हमारा भाई मध्य प्रदेश में और देश में दोनों जगह हमारे सरकार है, तो यदि डबल इंजन यहाँ भी लग गया होता तो
हाँ, भले वो दूसरी पार्टी पार्टी का होता, पर विधायक और सांसद का डबल इंजन बन जाता, तो और मतलब कुछ देखने को मिलता।
डबल इंजन बन जाता तो, लेकिन ऐस, इसका सहयोग हमें नहीं मिला और ना उन्होंने क्षेत्र के बारे में कभी सोचा और न भ्रमण किए, जिसके कारण जो क्षेत्र में सांसद के प्रति नाराज़गी भी है कि भाई जब हम यहीं दोनों गृह गांव के हैं और उनका भी गांव यहीं है, जन्म लिए हैं, तो आज जब चुनाव जीत कर हम लोग आ जाते हैं तो ये सारी भावनाएँ छोड़ देनी चाहिए।
छोड़ देनी चाहिए।
हम विकास पर हमारा जो है मुख्य उद्देश्य होना चाहिए, केंद्रित होना चाहिए।
फोकस।
आ, तो मैं मानता हूँ कि आने वाले समय में माननीय हम आदरणीय मतदातागण, क्षेत्र के जनता जो है हमारे सभी से स्नेह प्यार मुझे मिला है और आने वाले समय में भी मुझे उनका आशीर्वाद मिलेगा, ऐसे मैं मानता हूँ।
ठीक।
माननीय कमलनाथ जी ने जो पांच योजनाएं जो मध्य प्रदेश में कांग्रेस ने जो घोषणा की है कि हमारा जो है नारी सम्मान योजना, जब नारी सम्मान योजना की हम बात करते हैं तो हमें वो महंगाई पर भी ध्यान केंद्रित हो जाता है कि यार मध्य प्रदेश और पूरे देश में किस तरीके से महंगाई बढ़ती जा रही है। हमारे और हम जो गृहिणी हैं, हमारी बहनें हैं, उनको हम कैसे सहयोग करें, इसके लिए नारी सम्मान योजना के अंतर्गत हम पंद्रह सौ रुपये कांग्रेस की सरकार 2023 में बनेगी और माननीय मुख्यमंत्री कमलनाथ जी बनेंगे तो पंद्रह सौ रुपये हम अपने बहनों को देंगे। दूसरा, हमारे पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर, जो आज वही गैस सिलेंडर यदि हम पुष्पराजगढ़ की बात करें तो यदि दूरांचल क्षेत्रों में भाई ले जाते हैं तो कम से कम तेरह सौ से यदि खर्च काटे हम आने जाने वो करने किराया भाड़ा तेरह सौ से नीचे नहीं पड़ता है, तो उसको हम पाँच सौ रुपये में देंगे। हमारे सौ यूनिट बिजली फ्री, कोई पैसा नहीं लगेगा, जो पहले भी हम देते थे, आज वो सौ यूनिट बिजली फ्री, यदि उससे दो सौ आप जो है तक खर्च करेंगे तो उसका आधा पैसा लगेगा। इसको लोगों ने बड़ा स्वीकार किया है। हमारे जो सबसे बड़ी जो आज कर्मचारियों का, कर्मचारियों ने, मैं तो विधानसभा लगाया था, वहाँ विधानसभा में भी हमने ये बताया कि एक कर्मचारी बत्तीस साल पैंतीस साल नौकरी करेगा और नौकरी करने के बाद जब सेवा का वो रिटायर होता है उस समय उसको पेंशन कितना बना, सात सौ रुपये, पेंशन बिना ग्यारह सौ रुपये, और जो पूरे जीवन लगा दिया और जब वो अंतिम जब बुढ़ापा भी आ गया, साठ वर्ष में आप जो है उसको सेवानिवृत्त कर रहे हैं, जब साठ वर्ष आ गए में उम्र हुआ, जब पैसे की ज़रूरत है, उस समय आप सरकार कितना देगा शिवराज जी का, सात सौ रुपये देगा, ग्यारह सौ रुपये देगा। ये पूरे कर्मचारियों में बहुत ज़्यादा असंतुष्ट हैं, नाराज़ हैं लोग। तो इसके लिए हम लोगों ने माननीय कमलनाथ जी जब मुख्यमंत्री बनेंगे मध्य प्रदेश में, हमारी सरकार तेईस तेरह में तेरह तेईस में बन रहा है, उस समय हम लोग उनको जो पुराना पेंशन लागू कर देंगे। और जब पुराना पेंशन लागू होगा तो मैं मानता हूं कि सबको तीस पैंतीस हजार से नीचे महीना नहीं मिलेगा, वो जो एक व्यक्ति के लिए पर्याप्त होगा। हमारा जो है ऋण माफी योजना जो 2018 में दल बदल के कारण बहुत सारे विधायकों ने बदल दिए, पार्टियां बदल दिए, कुछ लेन देन किए, बहुत सारे पेपर मीडिया में आपके माध्यम से आते रहे हैं, उसको भी हम लोगों ने देखा, जिसके कारण।
मध्य प्रदेश के किसानों का दो लाख तक के ऋण हम माफ़ नहीं कर सके। 2013 23 में जैसे सरकार बनेगी, माननीय राहुल गांधी जी का कहना है कांग्रेस के कि जैसे हमारी सरकार 2023 में बनेगा, हम ऋण माफ़ी करेंगे किसानों का। और 70 परसेंट नौकरियाँ देने का जो हम लोगों ने वचन दिए थे, वो भी हम 2023 में लागू करेंगे।
विधायक जी, केंद्र में बीजेपी की सरकार है और अभी मध्य प्रदेश में भी बीजेपी की सरकार है। अब बीजेपी वालों का ये मानना है कि केंद्र और राज्य में डबल इंजन की सरकार है और विकास के वादों के मुकाबले आप उनके अपने जनता के बीच कौन सी उपलब्धि लेके जाएँगे?
देखिए, मेरा उपलब्धि हम 10 साल तक जो हम किए हैं, भारत जोड़ो यात्रा के माध्यम से हमने पूरे क्षेत्र में डोर टू डोर गाँव में रह के हमने जो है योजनाओं को देखा कि कि सरकार जो कब घोषणा कर रही है, सरकार जो जिन समुदायों के लिए योजना बनाई है, जिस उद्देश्य से योजनाएँ बनी हैं, क्या वो धरातल पर लागू हुआ कि नहीं हुआ। हमने भारत जोड़ो यात्रा, हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा के माध्यम से पूरे पुष्पराजगढ़ को हमने घूमा देखा है। लेकिन सत्य ये है कि आज भी बिजली, पानी, सड़क पुष्पराजगढ़ में नहीं है। बहुत विकराल स्थिति है, जिसके बारे में हमने विधानसभाओं में लगाए, सदन से सदन, सदन और सदन के बाहर भी हम लोगों ने उसकी लड़ाई लड़ी। लेकिन सरकार जितना बता रही है, जितना लुभा रही है, उतना जनता को हाथ में मिल नहीं रही है, ना गाँव का विकास हो रहा है। आज भी हमारे विद्युत विहीन गाँव, जो बिजली ही नहीं है, रमना नंबर एक में अभी गए विधानसभा में भी हमने वहाँ जो है, मैं जाके जब देखा भारत जोड़ो यात्रा में, तो वहाँ लाइट नहीं, लोगों के बिल पाँच पाँच हजार रुपए बिल आ रही है।
बिजली के?
वो बिजली के, पूरे बिजली के बिल हमने रमना नंबर का एक कर, इकट्ठा, कुछ नहीं, बिल आ रहा था उनका।
लाइट है वहाँ? अच्छा, बिल बसा रहे हैं,
जबकि बैगा जनजाति जो राष्ट्रपति से संरक्षित जनजातियां हैं वहाँ, वो सारे गांव के बिजली को मैं बिलों को इकट्ठा किया।
जनजातियाँ हैं, हाँ।
इकट्ठा करने के बाद मध्य प्रदेश की विधानसभा में ले गए। हमने पूरा उसको, आप तस्वीर भी देखे, आपके माध्यम से देखे होंगे कि हम माननीय ऊर्जा मंत्री जी बोल रहे थे कि हम ये करें हैं वो करें हैं। मैं कहा रुक जाओ भाई, हम कहे अब फर्जी बिल कैसे आ रहे हैं, कोई प्रमाण हो तो आप बताओ। हमने ठीक है, हम प्रमाण बताए, विधानसभा में ले जाके रखे कि ये आपके बहुत सारे संपर्क सूत्र हैं, आप रमना नंबर एक पुष्पराजगढ़ में संपर्क करिए, ये बिजली के बिल हैं। हमने उसका जो है इसमें बनाया और पहन के विधानसभा में गए। मैं कहा ये देखिए, ये हालत मध्य प्रदेश की है कि गरीब जनता आदिवासी जो दूरांचल गांव में जंगल पहाड़ों में रहते हैं, कैसे बिजली के नाम पर यदि हमने आवेदन दे दिया तो बिज, बिजली का बिल मेरा स्वीकृत स्टार्ट हो जाता है।
तो विधायक जी, इसको अपन सरकार की विफलता माने या फिर अधिकारी कर्मचारियों या फिर एजेंसियों की?
नहीं, सरकार की देखिए, हमारे जो प्रशासन है, प्रशासन के ऊपर सरकार है, तो नियंत्रण किसकी? सरकार के, मंत्रियों की।
सरकार।
इसीलिए मंत्री हम बनाते हैं ताकि उस विभाग के पर्टिकुलर विभाग के मंत्री बनते हैं। आपका जिम्मेदारी है कि यदि कहीं गड़बड़ी हो रहा है तो आप अपने अब अधीनस्थ जो कर्मचारी अधिकारी हैं उसको आप जो है ठीक करें। कैसे बिजली फर्जी, ये नाकामी माना जाएगा, सरकार की नाकामी माना जाएगा, जो यही जो है लोगों के जो है असंतोष का कारण बना हुआ है। पूरे मध्य प्रदेश में, पूरे देश में यही स्थितियां बनी हुई हैं।
मध्य प्रदेश। बीजेपी ये डंका पीट रही है कि नरेंद्र मोदी जी बहुत लोकप्रिय हैं, शिवराज सिंह बहुत लोकप्रिय हैं, तो क्या पुष्पराजगढ़ क्षेत्र में उनकी लोकप्रियता का कुछ असर पड़ेगा या फिर क्षेत्र की जनता विकास को प्राथमिकता देगी?
देखिए, ये जो कर रहे हैं, मैं आपको बताऊं लोकप्रियता की बात, आपने आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना आप आपने दिया लोगों को, गांव में कितना आपने दिया?
हम्म।
एक लाख तीस हजार।
तीस हजार।
आपने शहर में कितना दिया? ये दो लाख पचास हजार। शहर और गांव का देखिए कैसे इन लोगों ने जो खाई खोदा, जो अंतर इन लोगों ने किया, जो भेदभाव गांव के साथ जो किया, वो एक वही व्यक्ति एक जो आवास योजना का हितग्राही है अनूपपुर में, अनूपपुर में रेता, अनूपपुर में गिट्टी, अनूपपुर में सारी चीज़ें वहीं वहीं मिल रही हैं, वो ढाई लाख में बनाएगा और वहीं से परिवहन होकर रेता हमारा जरहाव गांव पहुंच गया, वहीं मेरे पुष्पराजगढ़ क्षेत्र में आया, वहीं से हम जो है ईंटा ला रहे हैं, वहीं से हम जो है अन्य सामग्रियाँ ला रहे हैं।
अंतर कर दी, अंतर मतलब कर दी, भेदभाव।
और वो जब आएगा तो आज इस बार हमने देखा कि बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार का एक एक हाइबर का रेता का कीमत था। एक लाख तीस हज़ार में हम कैसे बनाएंगे? तो लोगों में ये लगा कि यार अब देखो शहरी और ग्रामीण में इतना जब भारतीय जनता पार्टी ने जो है भेदभाव कर दिया, और जिसके कारण इनका जो है प्रधानमंत्री योजना का जो ये ठोकते हैं कि हमने काम किया, बहुत नाराजगी है। ऊपर मात्र जहां ये फोटो खिंचा रहे हैं वो प्लास्टर है, अंदर आप देखिए फर्श नहीं बना है, ऊपर टपक रहा है, लोग लोग जो है घर छोड़ के और उसमें कंडा रख दिए, इस तरीके लोग भाग रहे हैं। दूसरा शौचालय, शौचालय का तो वहाँ है ही नहीं, बारह बारह हजार का शौचालय आपने स्वीकृत किया, एक एक गांव में पूरे जितने लोग थे सबका आपने स्वीकृत कर दिया।
शौचालयों का भी ऐसा यही हाल है शायद।
कोई भी ऐसा शौचालय नहीं है जहां लोग उपयोग करते हों, उसमें कोई कंडा रखा है तो कोई भूसा रखा है, आ, उपयोग में नहीं, कोई वो नहीं।
इसका कारण क्या है विधायक जी? उपयोग में नहीं है, ये ठीक से बना नहीं, पानी की उपलब्धता नहीं।
अरे मेरे गांव में पुष्पराजगढ़ के लोग तो उसको कहते हैं पिचघुच्चा शौचालय, उसका नाम पिचघुच्चा शौचालय रखे हैं कि भैया आप आओ, जैसे पीछे मुड़ो वहीं बैठ जाओ, वैसे निकल के भग जाओ।
अच्छा। मतलब जाने लायक ही नहीं वो, छोटा है। अच्छा
दाएँ बाएँ आप कर नहीं सकते हो, यदि कहे तो हाथ में लग जाएगा, सिर में लग जाएगा।
हाँ। अच्छा अच्छा। हम्म हम्म, हम्म।
तो उसका नाम जो है साधारण भाषा में पुष्पराजगढ़ के में क्षेत्रीय बोले में आप कहें तो उसका पिचगुच्चा शौचालय रख दिया।
भाषा में, क्षेत्रीय भाषा में।
मैं मध्य प्रदेश की विधानसभा में हमने बोला था।
अच्छा।
हाँ, मैं और गारंटी के साथ इस बात को हमने कहा कि कोई भी मंत्री जो बहुत सारे माननीय भ्रमण करते हैं, यदि उसका कोई उपयोग किया हो तो हाथ ऊपर कर दे, खड़े हो जाए, मुझे बता दे।
हाँ हाँ।
किसी ने नहीं बताया क्योंकि उसका उपयोग कर ही नहीं सकते हो। तो पैसे का दुरुपयोग
कुल मिला के इसको चौबीस पच्चीस हजार रुपए तक का टॉयलेट देना था शासन को, सरकार को।
हम आज जैसे तिवारी जी, आपका मन साफ कि हमको जो है स्वच्छता अभियान चलाना है, आप पूरे गांव को मत दीजिए, आप 25 लोगों को तय कर लीजिए, 20 को तो तय कर लीजिए और वहाँ बना के, और आप जो है आप बताइए कि ये मॉडल है हमारा सार्वजनिक रूप में।
जी। चलाना। दस दस बीच में सार्वजनिक से बना के दस दस ठो पच्चीस गांव घर के बीच में।
हाँ, अच्छा, दूसरा आप शौचालय दे दिए, पीने का पानी नहीं है, वहाँ पानी कहाँ से डालेंगे?
शौच का पानी भी
शौचे का पानी लगेगा, पीने के पानी लगेगा, वो आपका जुगाड़ नहीं है, आपने जो है शौचालय बना दिया।
बाहर जाते हैं तो एक लोटा में चले जाते हैं।
अब भाई वहाँ तो सुबह चल दिए आदमी, 5 बजे उठे भोर में, अपना जो है 2 किलोमीटर चल दिए। ये प्रथा था हमारा हिंदू संस्कृति में कि लोग सुबह प्रातः काल उठे, 2 किलोमीटर चल दिए। मॉर्निंग वॉक भी हो गया जिसको आज कहते हैं हम लोग। सुबह सुबह बढ़िया शीत में लोग गए, कभी ना आँख की दिक्कत, न कभी सर्दी, न जुकाम, न बुखार। और जब से ये सब बने तब से सारी रोग घर में आ गया।
नहीं तो सरकार तो ये कहती कि हम महिलाओं को मतलब बाहर जाने से मतलब उनको सुरक्षित करने के उद्देश्य से ये सब योजनाएं लागू की हैं, इसका लाभ मिल रहा है महिलाओं को।
तो आज बता दें, आज बता दें, बोलने में अलग बात है, लेकिन प्रैक्टिकल क्या कोई माताएं बहनें मेरी जो है आज भी वही है, आज भी जा रही हैं।
कौन आज भी
आप 5 बजे उठ के चले जाइए, फिर देखिए कितने लोग रोड में किनारे जा आ रहे हैं। तो ये आज भी हो रहा है। और 12,000 में हमारा जो है शौचालय हम नहीं बना सकते,
इसका ये मान के चलें विधायक जी कि योजनाएं तो बनी लेकिन उनका क्रियान्वयन सही रूप से नहीं किया गया।
बिल्कुल नहीं किया गया। उसमें भी भ्रष्टाचार का भेंट चढ़ गया।
अच्छा, भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गया वो भी।
उसमें भी जो 12,000 में भी आप गांव में जाएंगे तो लोग 2 4 10 आपको मिल जाएंगे, साहब मेरा तो बना नहीं है, पैसा भी निकल गया।
अच्छा जी।
तो ये भ्रष्टाचार से भी लोग त्रस्त हैं। और मैं मानता हूं कि 2023 तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनेगी, इसमें कोई किंतु परंतु का बात ही नहीं है।
विधायक जी, पुष्पराजगढ़ विधानसभा में इस बार जनता किस आधार पे वोट देगी?
इस बार जो हम क्षेत्रों में जा रहे हैं, ये जो 5 योजनाएं हमारी हैं, ये 5 योजनाएं हमारे रामबाण का काम करेगा।
कि बढ़ती महँगाई, बेरोजगारी, ये हर घर में पढ़ा लिखा बालक है। मुझे दुख इस बात की है, आपको बताएँ कि जहाँ साढ़े सात करोड़ हमारे मध्य प्रदेश की जनसंख्या है, देश का आज एक करोड़ चालीस लाख करीब के लगभग हो गया। हमारे पास जो है पावर है, श्रम पावर, श्रम शक्ति है हमारे पास, और उसका जो है हम उपयोग नहीं कर पा रहे हैं। जो हमारा ब्रेन पावर है, उस ब्रेन पावर का मध्य प्रदेश सरकार ने उपयोग नहीं किया, जिसके कारण बढ़ती बेरोजगारी, जो बेरो, बेरोजगार जो, जो बड़ा पचास लाख से ऊपर मध्य प्रदेश में बेरोजगार हैं। हर घर में बालक बालिकाएँ पढ़ी लिखी हैं, M A, M S C, B S C, B com, पता नहीं क्या क्या डिग्रियां लेकर के घरों में बैठी हुई हैं। यदि उनको आप सही रास्ते में नहीं लगाओगे तो क्या होगा कि वही चौराहे में जो है पान ठेले में खड़े हो जाएँगे, कोई इधर भागेगा, कोई उधर भागेगा, डेली घटनाएँ घट रही हैं, कोई इंजेक्शन लगा रहा है, कोई ऐसा घटना कि मतलब दिल दहला देने वाली। तो ये मात्र उसका कारण है कि बेरोजगारी। यदि काम नहीं मिलेगा तो दे प्रदेश और देश के जो युवा साथ हैं वो आपके पथ से भटक जाएँगे, उसकी जिम्मेदारी सरकार का होगा।
पुष्पराजगढ़ क्षेत्र कृषि प्रधान क्षेत्र है और यहाँ अधिकांशतः लोग मजदूरी पे निर्भर करते हैं। और तो ये देखने में ये आया है यहाँ कि यहाँ के लोग पलायन कर रहे हैं, बाहर जा रहे हैं रोजगार में, और सरकार कहती है कि हमने रोजगार के लिए रोजगार गारंटी यो, जैसी योजनाएँ लागू की हैं जिसका लाभ है यहाँ के या फिर सभी वर्कर जो मजदूर वर्ग के मजदूर हैं, श्रमिक हैं, उनको मिल रहा है। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
जब इस देश में यूपीए की सरकार में माननीय मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री रहे, उस समय जो है राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना लागू हुई। उसका साफ उद्देश्य रहा है कि हम सौ दिन के रोजगार हम देंगे सब, और ताकि हमारे गांव के लोग जो है गांव से पलायन न करें। उस समय जैसे लागू हुआ उस समय लोगों को खाद्यान्न मिला, उस समय जो है पर्याप्त उनके घरों में खाद्यान्न पहुंच गया और उसके राशि उनको मिल गया। उस समय ये था, जैसे यूपीए की सरकार ने लागू किया तो गांव में जा कर के मजदूरी वितरण किया करते थे, घर गाड़ियां लगाओ जहां काम कर रहे हैं जिन गांव में वहां जाके, वो स्वरूप को बदल दिए। और जब रा, राष्ट्रीय रोजगार गारंटी स्कीम मध्य प्रदेश में जब बना दिए तो आप ये मान के चलिए कि लोगों को समय से मजदूरी ही नहीं मिल रही है। मजदूरी न मिलना, काम न मिलने के कारण लोग जो है बाहर पलायन कर रहे हैं। और बाहर जो है सप्ताह में राशि मजदूरी मिलता है, अच्छे राशि मिल रहा है, इसके कारण लोग जो है एक बार गांव में यदि राष्ट्रीय रोजगार गारंटी से स्कीम से कोई काम कर लिया, पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीने, दो महीने उनको मजदूरी ही नहीं मिल रहा है।
तो
मजदूरी जो करता है वो चाहता है कि मुझे इस मैं सोमवार को करूं, मुझे जो है रविवार को पैसा मिल जाए।
विधायक जी तो अपन ये मान के चलें कि यहाँ मजदूरी पैसा तो खूब आ रहा है, मजदूरी नहीं मिल रही, लेकिन वेंडरों और ठेकेदारों को तो इसका लाभ देखने को मिल रहा है, मतलब उनका भुगतान तो ऑनलाइन दिख रहा है।
आहा तिवारी जी, बहुत सही चीज़ पर आपने जो है वो क्वेश्चन किए हैं, बात की है। पुष्पराजगढ़ लोग चारागाह बनाए हैं, भ्रष्टाचार के चारागाह में ऐसे लोग जो है चल रहे हैं कि ना हम, मैं तो कभी हमेशा इसका विरोध किया हूँ कि चाहे सदन में हो, सड़क में हो, हम लोगों ने हमेशा उसका आंदोलन करते रहे हैं।
भ्रष्टाचार का।
लेकिन अब सरकार सैया बने कोतवाल तो काहे डर काहे का, न भाजपा के लोग भी मस्त हैं, कार्यकर्ता भी कोई नहीं बोल रहे हैं, नेता भी नहीं बोल रहे हैं, सब और कर्मचारी अधिकारी उसका जो है लाभ उठा रहे हैं। मात्र भ्रष्टाचार का आप बताइए कि पूरे पुष्पराजगढ़ में इतनी राशियां आ रही हैं, पूरे वर्ष का आप लीजिए तो चाहे तो पैसे का रोड बन जाए,
हाँ, ट्राइबल क्षेत्र होने के कारण पैसा तो खूब आ रहा है विधायक जी, लेकिन ऐसा लगता है कि यहाँ अधिकारी मतलब पर अंकुश नहीं है।
बहुत पैसा में यहाँ कोई नहीं, बिल्कुल नहीं है।
और आपको विपक्ष का विधायक मान के मतलब सुनते नहीं या फिर उसको ध्यान नहीं दे रहे हैं।
भाई हम जहाँ यहाँ इधर कसे तो विपक्ष के काम है, ये लोग आंदोलन करते रहते हैं।
हाँ हाँ। अच्छा, ये मतलब बातें रखते हैं, ये
हाँ ये विपक्ष है, इनका हल्ला करना इनका काम है, तो सांसद जी के पास पहुंच गए, वहाँ जो है अर्जी मिन्नत किए, लिए दिए जो भी किए, वो वो बात खत्म हो गया।
काम ही है ये। अच्छा, हाँ <laughs> हाँ, अच्छा अच्छा, ये मतलब इसके कारण विकास योजनाएं धरातल पे नहीं उतर पा रही हैं।
हाँ ये हो रहा है भाई। इस इस इधर हम इस नदी के किनारे हैं, वो जोहिला के किनारे हैं। जब इधर हम टाइट किए तो भागे उधर सांसद जी के पास, और फिर उनका जो है सब पूरे कुनवा बैठ के और उसको जो है हल कर लेते हैं। ये हालत है जिसके कारण जे अभी आपको मैं बताऊं कि हमारे यहाँ बैगा जनजाति के लोग रहते हैं। सरकार ने कहा कि इनको पोषण आहार के लिए एक एक हज़ार रुपये हम देंगे। ठीक है, अच्छी बात है भाई, मिलनी चाहिए। अब आप सोचिए उनके जाति प्रमाण पत्र न बनने के कारण आप उनकी उसको लाभ कैसे देंगे? जिनका बना दो चार दस लोग हर गांव में तो उनको तो मिल गया, बाकी लोग अब वही उसमें घूम रहे हैं कि बैंकों के चक्कर, ऑफिस के चक्कर, और अंततः परेशान होकर के वो जो है छोड़ देते हैं।
हम्म हम्म हम्म
बहुत ट्राइबल हमारा जो अति पिछड़ी जनजाति जो बैगा समाज है बहुत संकोची है, और वो जहाँ निवास कर रहा है वहीं अपना जीवन व्यतीत करना चाहता है, स्वतंत्र जीना चाहता है। आदिवासी समाज वैसे भी बहुत स्वतंत्र जीना चाहता है कि वह मेरे प्रकृति पर कोई छेड़छाड़ न करें, वो प्रकृति के पुजारी हैं, प्रकृति के बीच में रह करके वो फले बड़े आगे जाना वो चाहता है।
हम्म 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 हम्म
जब एक बार दो बार जब जंगलों से उतर के जब सा कार्यालयों की चक्कर लगाते हैं तो अंतोगत वह विवश होकर के वो छोड़ देता है, जिसके कारण इनकी योजनाएँ लाभ नहीं मिल पा रही हैं।
राष्ट्रीय और प्रदेश स्तर के मुद्दों का अपने पुष्पराजगढ़ विधानसभा में क्या कोई असर पड़ेगा?
राष्ट्रीय मुद्दे हों या प्रदेश के मुद्दे हों, हमारा मुख्य मुद्दा है कि मेरे यहाँ लाइट लगा कि नहीं लगा, मेरे यहाँ रोड पहुँची कि नहीं पहुँची, ये ये महत्वपूर्ण मुद्दा है।
बिल्कुल बिल्कुल। ठीक। ये मुद्दे हैं। महत्व मोबाइल टावर भी नहीं हाँ ठीक ठीक।
जैसे मोबाइल में हम बात करते हैं, टावर भी नहीं है, है ना?
हाँ हाँ।
तो आप बताइए राष्ट्रीय मुद्दे को क्या लेंगे? मेरे लिए तो वही है कि मुझे मेरे गांव में जो है मेरा रोड भेज जाना चाहिए,
हाँ मतलब यहाँ की जनता को यह है कि मेरे यहाँ रोड चाहिए, बिजली चाहिए, पानी चाहिए, स्वास्थ्य चाहिए, शिक्षा चाहिए, तो बुनियादी सुविधाएं मतलब उनको मिले, उनका तो ये है।
पानी, बस। वही ये अभी आपको बताऊं मैं कि पिछले बार विकास यात्रा निकाले थे, जहाँ जहाँ ये लोगों ने भूमि पूजन भी कर दिए, कई जगह भूमि पूजन भी कर दिए ना, विकास यात्रा में गए तो।
हम्म हम्म अच्छा। जी।
अब आज वो वो काम नहीं हुए तो गांव वालों के लिए तो वही है ना कि भाई आप विकास यात्रा लेके आए थे और वो इसको भूमि पूजन करके गए हैं और आज तक आपने जो है उसका काम प्रारंभ नहीं किए। आपको बताऊं मैं, जब दो हज़ार अठारह में जब माननीय कमलनाथ की सरकार बनी, हमने इस पुष्पराजगढ़ में दो उप तहसील बनवाए, स्वीकृत कराए, उसकी भवनें बन गई, एक आपका अमरकंटक में, दूसरा सरई में, कि ये बहुत क्षेत्र विरले आबादी है, दूर दूर है, फैला हुआ है, तो ऐसे उसको जो है लोगों को सस्ता सुलभ जल्दी न्याय हम कैसे दें, इस दृष्टि से भी अपन काम किए। लेकिन आज तक वो ठंडे बस्ते में पड़ा है, कोई फीता काटने वाला नहीं है कि उसको उद्घाटन कर दें और वो जो है अपना प्रारंभ हो जाए। तो मुझे नहीं लगता है कि मेरे कोई राष्ट्रीय मुद्दा, प्रदेश की मुद्दा यहाँ लागू हो, क्योंकि वही वही बात बोले शिवराज माननीय मुख्यमंत्री जी आएंगे, घिसी पिटी उनका जो है जुबा है और भाषण है। मेरे भाई मेरे बहनों, अभी लाडली योजना का वो बात कर रहे हैं, लाडली योजना में हर गांव में तीस पैंतीस लोगों को मिल रहा है, बाकी लोग उसके जो टारगेट जो नॉर्म्स बनाए हैं उससे सब फेल है, तो अभी कुछ और बढ़ाए हैं ऐसे लगता है, तो कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। क्योंकि ये सरकार जो है, आपको बताऊं मैं, शहरों पर, शहरों का विकास करो, हमको कोई दिक्कत नहीं, स्मार्ट सिटी बना दिया। हम, हम सदन में भी ये बात को बोला, सड़क में भी बोल रहे हैं, लोगों के बीच में बोल रहे हैं, आप स्मार्ट सिटी बना रहे हैं तो भैया स्मार्ट विलेज भी तो बनाओ, हमारा स्मार्ट विलेज भी बननी चाहिए।
ठीक है। ठीक बात।
पानी हो, बिजली हो, स्वास्थ्य सुविधा हो, हर व्यक्ति चाहता है कि मैं घर, मेरे यहाँ भी बढ़िया सुंदर सीसी रोड वो भी चाहता है, नाली नारदा वो भी चाहता है बने, क्योंकि मैं पैसा दे रहा हूँ, हर किसान का पैसा लगान दे रहा है, व्यापारी है तो वो टैक्स दे रहा है, अब कर्मचारी है तो टैक्स दे रहा है, वही लगान टैक्स के राशि से तो विकास हो रही है।
लेकिन जब विकास की बात करें तो गाँव में नहीं बनेगा, वो फिर बड़े बड़े नगर महानगरों में बनेगा, बनाइए, वहाँ हमारे भाई लोग रहते हैं, लेकिन गाँव का भी उसी उस पर भी हमारा विकास होना चाहिए। जहाँ ये देश हमारा कृषि प्रधान देश है, यहाँ का कृषि प्रधान देश होने के कारण जो हमारा किसान है वो भी चाहता है कि मेरे यहाँ जो है सरकार विकास करे, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा है।
विधायक जी, जैसा कि आपको जनता के प्रति पूर्ण विश्वास है और अपने काम के प्रति पूर्ण विश्वास है कि आने वाले समय में जनता आपको एक बार पुनः विधानसभा भेजेगी, तो अगर आप विधायक बनते हैं, आपकी सरकार बनती है, आप मंत्री बनते हैं, तो इस क्षेत्र या प्रदेश के प्रति विकास के प्रति आपकी क्या सोच होगी? कौन सी ऐसी योजनाएँ लाएँगे जिससे जो आपने कहा कि गांवों का विकास नहीं हो रहा, तो गांवों का विकास होगा?
जब हमारे घर के ऊपर से जब हवाई जहाज गुजरे, हेलीकॉप्टर निकले, तो सारे लोग ऊपर देखते हैं। आप जब हमारा देश प्रदेश हम हवाई जहाज और हेलीकॉप्टर से लोग घूमने लगे, और दुख इस बात की कि गांव से गांव को हम नहीं जोड़ पाए। और हम मेरा प्राथमिकता होगा कि शिक्षा के बिना विकास संभव नहीं है। शिक्षा हमारी प्रायोरिटी, स्वास्थ्य, शिक्षा, कृषि के साथ ही हमारा कनेक्टिविटी आवश्यक है। यदि हमको आने जाने के लिए हमारी रोड नहीं है तो हम ये नहीं कह सकते कि हमारा विकास। मान लीजिए वहाँ जो उत्पादन हमारा हो रहा है, कोई पैदावार हो रहा है, उसको मार्केट तक कैसे लाएं, उसको हम कैसे हमको उचित मूल्य मिले, कैसे हम मार्केट से जुड़ें, बाजार से कैसे जुड़ें, शहर से कैसे जुड़ें, मुख्य मार्ग से कैसे जुड़ें। जब तक हम इसको जोड़ेंगे नहीं और स्वास्थ्य, शिक्षा, कृषि पर हमारा विकास नहीं होगा, तब तक जो है हमारी लाइट की सुविधा हो। आज हर हर बच्चे के हाथ में मोबाइल है। अब मोबाइल चार्ज कराने के लिए पुष्पराजगढ़ में दूरांचल गांव से राजेंद्र ग्राम लोग आते हैं और पैसा दे करके अपने मोबाइलों को बैटरी से चार्ज कराते हैं। ये आपने भी देखा है। ये स्थिति, हम कहाँ से कहाँ लोग उड़ रहे हैं, हवाई जहाज़ों में उड़ रहे हैं, हेलीकॉप्टर में उड़ रहे हैं, और गांव से गांव हम नहीं जुड़ पाए, लोगों से लोगों तक नहीं जुड़ पा रहे हैं। तो ये मेरी प्राथमिकता होगी पुष्पराजगढ़ के लिए कि सबसे पहले कनेक्टिविटी, रोडों का जाल बिछनी चाहिए जहाँ तक हम गांव में नहीं पहुँच पाए। उसके बाद उस गांव में पीने का सुंदर पानी, स्वच्छ जल हो। आज हमारा जो बरसात आ गया, कई घटनाएं आपने देखी हैं कि पानी, गंदा पानी पीने के कारण लोगों को मलेरिया हो रहा है, जुकाम हो रहा है, सर्दी हो रहा है, डिहाइड्रेशन हो रहा है, आ, आ, अपना सिकल सेल जैसे बीमारी इसके जो फैल रहे हैं, तो ये शुद्ध पेयजल ना होने के कारण ये हो रहे हैं।
डिहाइड्रेशन या जैसे स्किन से हम
हमारे तो ये होनी चाहिए पेयजल के लिए। आज भी हमारे बच्चे आंगनबाड़ी में, प्राथमिक विद्यालयों में जहाँ अध्ययन कर रहे हैं छोटे छोटे बच्चे, अभी अस्सी अस्सी नब्बे नब्बे हज़ार रुपए का नल जल योजना विद्यालयों को दिए, लेकिन आप जब आपका हैंडपंप ही नहीं है, विद्यालय में बिजली ही नहीं है, तो आपने समर्शियल कहाँ डाल दिया, आपने नल जल से कहाँ पानी ऊपर चढ़ा दिए? ये मात्र दिखाने के लिए टंकियाँ ऊपर खड़ी हैं और उसी को ला के टंकी से ला के आपको कनेक्शन, आप मैं आपको बताऊं, जमीन में लोग गाड़ दिए, जम, जमीन तक लगा दिए और पता चला कि वो कहीं उसका जो है उसको जोड़े ही नहीं।
अच्छा अच्छा। मतलब पानी ही नहीं है कहीं।
अरे आपका जो है हैंड पंप ही नहीं है, खनन ही नहीं किए, खनन है ही नहीं है।
हाँ, खाना नहीं नहीं हुआ है वहाँ, पानी ही नहीं है, तो आपने कहाँ से कनेक्शन?
आप बिजली वहाँ समर्शियल आपने लगा दिया, सम, उससे अब लाइट नहीं है, कहाँ से चालू आप करोगे?
अच्छा, कहाँ से? हाँ,
ये स्थितियाँ पूरे पुष्पराजगढ़ में जो है प्राथमिक विद्यालय, माध्यमिक विद्यालयों की स्थितियाँ हैं ना।
मतलब जहाँ ये सब योजनाएँ लागू की गई लेकिन पूरा उसका सर्वे नहीं कराया कि लाइट है, पानी है कि नहीं है, बस कनेक्शन करके दिखा दिए कि हमने ये योजना यहाँ लागू कर दी।
देखिए आपको बताऊं, फोटो बहुत अच्छा खींचा, प्रधानाध्यापक से उनका लिखा के ले लिए कि आपके यहाँ लग आ, वो क्या करेगा वो भाई, एसी फ़ोन कर रहा है, अधिकारी बड़े फ़ोन कर रहे हैं, अरे वो नेता का लड़का कर रहा है, वो ने वो इसी को ये कर रहा है, लोगों ने उसका दस्तखत कर दिए।
हम्म। अच्छा, वो भी लिख दिए। हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। हम्म हम्म
ये ऐसे कोई विद्यालय नहीं जहाँ जो आपका जो है इनका नल जल योजना स्टार्ट है, जिस उद्देश्य से वो लगाए, कनेक्ट बिल्कुल नहीं।
मतलब पूरी जगह सफल नहीं है अब, इसका लाभ बच्चों को नहीं मिल रहा हर जगह।
हाँ, तो हमारा आने जाने की सुविधा हो, सड़कें बने, जाल बिछे, हमारे जो है पेयजल की सुंदर शुद्ध पेयजल पुष्पराजगढ़ में मेरी प्राथमिकता होगी। शिक्षा का हमारा बहुत शिक्षा, हम जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ कि शिक्षा के बिना विकास संभव नहीं है। पढ़ें लिखेंगे तभी बच्चे आगे बढ़ेंगे। अच्छी स्वास्थ्य सुविधा हो। आज देखिए कि ये सीएम राइस की बात करते हैं, एक ये नई योजना माननीय मुख्यमंत्री जी ने किया, ठीक है।
हाँ। हाँ, सरकार ने अभी एक लॉन्च की है।
आप बहुत सारे प्राथमिक विद्यालयों को उसके 10 किलोमीटर के आप उसको एक केंद्र आप बना रहे हैं, वहाँ बच्चे आके पढ़ेंगे और वो बाकी विद्यालय बंद हो जाएंगे। देखिए आज अशासकीय विद्यालयों का जाल पूरे मध्य प्रदेश में बिछ गया। अशासकीय विद्यालयों में फीस ज़्यादा लिए जा रहे हैं, गुणवत्ता क्या है ये इसके बारे में सब आप सब लोग जान रहे हैं। हमारी हम आप सब, आप भी मैं भी, हम भी शासकीय विद्यालय में पढ़े, आप भी पढ़े हैं। उस समय हमारे कलेक्टर के बच्चा भी शासकीय विद्यालय में पढ़ता था, एसडीएम के पढ़ता था, तहसीलदार का, कर्मचारियों के अधिकारियों के बच्चे शासकीय विद्यालय में पढ़ते थे।
बिल्कुल। पढ़ते थे, बिल्कुल।
उस समय हमारे शिक्षा का स्तर शासकीय विद्यालय में बहुत अच्छा था। आज जब से ये, ये अशासकीय विद्यालय हुए, उस समय सारे अधिकारी जो थोड़ा भी जिसके पास पैसा है वो व्यक्ति चाहता है कि मैं प्राइवेट विद्यालय में पढ़ाऊं।
आने वाले समय में मैं मध्य प्रदेश सरकार से भी, माननीय कमलनाथ से भी हम बात करेंगे कि आप अशासकीय विद्यालयों की तर्ज पर शासकीय विद्यालयों में सुविधाएँ आप दीजिए, सेम
पूरी वही सुविधा, पूरा वही शिक्षण योग्यता से मतलब अच्छे टीचर।
बिल्कुल सब कुछ। भाई शासकीय विद्यालयों में ज़्यादा उनको तनख्वाह नहीं मिलता, लेकिन उनका परफॉर्मेंस, उनका काम बहुत अच्छा है।
हाँ।
हम पचास हज़ार, एक लाख, दो लाखों लाख रुपए हम देने के बाद भी उस स्तर को हम नहीं पा रहे हैं।
तनख्वाह तो कम मिलता है, सही है, ये तो है। फिर भी हम्म।
हम चाहते हैं कि बढ़िया भवन हो, बैठने की जो अशासकीय विद्यालयों में वो सारी चीज़ें प्राथमिक विद्यालय और शासकीय विद्यालय में हो।
सुंदर व्यवस्था हो।
जो आकर्षण अशासकीय विद्यालय में जो आकर्षित हो रहे हैं बच्चे, वो न जा करके हमारे सभी गाँव में, मजरा में, टोला में ईजीएस विद्यालय बने हुए हैं, वो अच्छी व्यवस्था करिए, बच्चे वहाँ आप, आपका पढ़ेंगे। हमारे विद्वान टीचर वहाँ जो है पदस्थापना हो, रिक्त पदें भरे जाएं, निश्चित अच्छा हमारा होगा। ये हमारा उद्देश्य, मेरा प्रयास होगा। हमारा कृषि पर क्षेत्र ये पहाड़ी क्षेत्र है, भू कटाव पुष्पराजगढ़ में बहुत ज़्यादा है, उसको छोटे छोटे स्टॉप डैम बना करके, जो आज भू कटाव के कारण जो है आज यदि थोड़ा नाले बन गए।
नहीं, कागजों में विधायक जी तो खूब बनाए गए हैं, पर उनका धरातल पे कहीं ऐसा जैसा आप कह रहे हैं तो कि नहीं है, मतलब बने नहीं।
देखिए आपको बताऊं मैं कि आज तो आप लिस्ट ले लीजिए और फिर आप चले जाइए गांव में, फिर आप देखिए कहाँ इनका जो है इन्होंने काम किया है, कहाँ वाटर सेट के माध्यम से क्या किए हैं। भाई वाटर से ये अलग विभाग हो गया, सिंचाई विभाग आपका अलग कर रहा है, वो ग्राम पंचायतें अलग कर रही हैं। जब सारे लोग उस पर छोटे-छोटे काम वर्क कर रहे हैं तो हमारी जो सिंचाई की जो रकबा है वो भी हमारे बढ़ना चाहिए।
बिल्कुल।
उस समय बड़े-बड़े आपको बताएं जलाशयों का निर्माण आज भी हो रहा है।
हाँ, अभी चालीस पचास जलाशय वो अमृत सरोवर तालाब बनाए रहे जा रहे हैं, पंद्रह पंद्रह लाख के, बीस बीस लाख के। ओ, अब उस पे गांव वालों का कहना है कि वो पुराने तालाबों को मिटा के उसी में बना रहे हैं, पैसा आहरण कर रहे हैं। और फिर ये भी देखने में आया कि मतलब मशीनों का उपयोग कर रहे हैं जिससे मजदूरी नहीं मिल रही मिल रही मजदूरों को।
हाँ, हमारे देखिए कोई भी योजनाएं बन रही हैं उसमें सबसे पहले हमारा जो यदि बांध बना, पुल बना, पुलिया बना, जो भी बन रहा है हमारा, तो उसका एक उद्देश्य है।
क्या ये बात सत्य है क्या?
हमारे यदि बांध हमारे बने तो उसका सिंचाई कितने रकबे में वो सिंचाई होगा, उसके केनाल नहर कहाँ कहाँ जाएंगे, कितने किसान लोगों का सिंचाई उसका कितने हेक्टेयर में होगा, ये सारे चीज़ें बनते हैं। लेकिन यहाँ तो ये है, आपको बताऊं, जो पुराने पुराने जो आप ज़्यादा दूर न जाएं, यहीं नुनघटी चले जाएं बहपुर में, वहाँ का देखें कि उसके जो है केनाल कहाँ है। बिना केनाल का आप बागिन बांध कर पाए, आप चले जाइए, उसका जलाशय बना है करोड़ों का, अब नहर नहीं तो वो काहे के लिए बनाए हो भाई उसका ये तो यही अक, अक, सरकार के प्रति आक्रोश का कारण यही बना हुआ है कि पानी भरा है, मुझे खेत तक मुझे नहीं मिल रहा है।
हाँ, उसकी उसकी रा, काफ़ी राशि निकल गई। नहर का पता ही नहीं।
वो शासकीय दिया बंद गया, पानी है लेकिन हमारे नहर नहीं बने नहीं बने।
अब और शासन ने पैसा दिया है जबकि। प्रशासन हाँ। उपयोग में नहीं है।
वैसे ही आप झिलमिला बांध को देखिए कितने करोड़ों करोड़ का है आपका जो है आ, बिना केनाल के एक तरफ बना एक तरफ नहीं बना, आधा अधूरा बना, कच्चे बना गया, इधर फूट रहा है उधर फूट रहा है, किसानों का नुकसान सबसे ज़्यादा हो रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो ये यही जो है इनको सुधारने की ज़रूरत है और आने वाले समय में हम जो करेंगे वन क्षेत्र तिवारी जी, पर्यावरण, आज आ, मुझे ऐसा लगता है कि हमारे लेंटाना, जिसको बरमसिया सीधे बोली में यदि हम कहें तो आज पूरे पुष्पराजगढ़ और पुष्पराजगढ़ के बाहर भी जो हमारे जंगल पहाड़ हैं वो धीरे धीरे हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा सरई के पेड़ थे, वो सरई सब कट गए।
आप इनको जी। बरमसिया गांव की भाषा।
हमारे अच्छा कीमती लकड़ियाँ हमारे यहाँ से गायब हो गए। अब हमारे पास बचा क्या है, ये आपका लेंटाना बच रहा है।
विधायक जी, पर्यावरण के कारण पेड़ कटने के कारण माँ नर्मदा जी का भी जल स्तर गर्मी में काफ़ी कम हो गया है,
बिल्कुल बिल्कुल वो होगा, सब प्रभाव पड़ेगा।
तो क्या इसी का प्रभाव है ये सब?
हाँ हाँ, अवैध कटाई उस समय साल बोरोरा दो हज़ार तिरानवे चौरानवे में साल बोरर लगा, आप जानते हैं कि दो चार पेड़ों में लगा, अनुमति लेते लेते लाखों काट कट गए और इतना कटे कि उसकी भरपाई आज हम नहीं कर पा रहे। तो इस तरीके से <clears throat> माँ नर्मदा कटोरी की तरह उसका वो है जो बनावट है वहाँ, तो वो पूरे चारों तरफ से पानी आकर के माँ नर्मदा में इकट्ठा होते हैं।
बनावट।
और वह जैसे ही कटाई हुआ, लग पेड़ पौधे कट गए, वो सारे धीरे धीरे खुलने लगे। अब जब आप हमारा जो है साल का वृक्ष ऐसा है जहाँ दो चार बाल्टी पानी उसको अपने साथ संग्रह करके वो रखते हैं, पानी को इकट्ठा करने वाले वृक्ष है वो जो आज कट गए।
हाँ
बहुत सारे ऐसे पुष्पराजगढ़ में कटे और कटने के बाद जो है हमारा ये लेंटाना जो है बहुत तादाद में बढ़ गया। आप वृक्षारोपण करें, ये सारी चीज़ें बढ़े।
यूकेलिप्टस बढ़ाए बढ़ा।
आज अमरकंटक में काटना पड़ रहा है, वहाँ का जल स्रोत वो ख़त्म कर दिया।
हाँ, आज तो मजबूरी। हाँ,
जो दलदल था, हम लोग छोटे छोटे थे, पैदल भी हम गए, तो जैसे आप पैर रखें तो उस पहाड़ी के ऊपर पानी पैर में आ जाता था और लाल लाल पानी ऊपर, वो आज समाप्त हो गया।
पानी का हाँ। समाप्त है।
तो इसी के कारण जो है हमारे पर्यावरण भी पुष्पराजगढ़ में बदलते जा रहा है। तो हमारे जीवन के लिए अभी आपने देखा कि कोरोना काल जो आया, लोग सांस के लिए, मतलब श्वास भाई आप पर्यावरण जिस तरीके से दोहन आपने किया और फिर ऑक्सीजन आप ढूंढो, ऑक्सीजन देता कौन हमको?
ऑक्सीजन।
वही पेड़ पौधे ही दे रहे हैं।
पेड़ पौधे।
आपने काट के उनको जो है नष्ट कर दिया। आज आप शुद्ध ऑक्सीजन हवा के लिए लोग पड़ते और लाखों करोड़ों जानें भी गई। ये तो हमको जीने के लिए हमको जो है पर्यावरण पर भी काम करना चाहिए और सरकार को इस दिशा में काम करने की आवश्यकता है। लेंटाना उन्मूलन, इसको जो है यदि आप नहीं करेंगे तो छोटे पौधे आप जो है जंगलों में नहीं आ पाएंगे, क्योंकि उसमें कांटेदार होने के कारण जब भी कोई छोटा पौधा आगे बढ़ेगा वो कांटे में जो है उसके बाढ़ जो है। आ,
ठीक है विधायक जी, आपने बहुत अच्छा समय दिया और NEWSNUT चैनल में आपका हमारे चैनल पे बात करने का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। आने वाले में समय में फिर एक मौका मिलेगा तो जुड़ेंगे।
धन्यवाद।